Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज फिर मैं आपके सामने मौजूद हूँ, एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो लेके आया हूँ जो कि आप देखेंगे। इस वीडियो में जो बाइडन ने pM mODI को सल्यूट किया है, बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। तो चलते हैं पहले वीडियो की जानिब। जी तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की जानिब। वीडियो का टाइटल है Joe Biden solution PM Modi stance India. तो चलते हैं पहले वीडियो की जानिब।
नमस्कार नहीं welcome you world affairs. मैं हूं प्रशांत धवन। आज के समय 2022 का जो जी ट्वेंटी समिट है ये हुआ है इंडोनेशिया में, और क्या सक्सेसफुल समिट था भारत के लिए। बहुत सारी पॉजिटिव न्यूज़ आई है यहाँ पर इस समिट से, और सबसे बड़ी बात, अब भारत को मिल चुकी है प्रेसिडेंसी जी ट्वेंटी समिट की। इतिहास में पहली बार इंडिया प्रेसिडेंट है जी ट्वेंटी समिट का।
बेहतरीन।
इसका मतलब यह है कि 2023 में इंडिया होस्ट करेगा जी ट्वेंटी समिट को।
ओ
और यहाँ पर आप देख पाएंगे ये वो मोमेंट है जब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो हैमर है ना, ये इंडोनेशिया ने थमा दिया pM mODI को, और अब pM mODI के हाथ में है अगले साल का G twenty summit.
हम्म हैमर दे दिया
Truly a historic moment for India.
presidency
उसके अलावा यहाँ पर आप देख पाओगे जो इमेजेस निकल के आई हैं समिट से, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। ये ट्वीट करी है यूके के नए पीएम ऋषि सुनाक ने।
बहुत ज़बरदस्त।
यहाँ पे आप देख पाओगे हिंदी में लिख रहे हैं एक मजबूत दोस्ती, और pM mODI से उन्होंने इन डेप्थ बात करी है ट्रेड डील को लेकर, वेरियस और टॉपिक्स को लेकर।
ऋषि सुनाक
और ये वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो गई थी। जो बाइडन लिटरली सल्यूट करते हुए pM mODI को। जो बाइडन और pM mODI ने बहुत से इश्यूज पर बातचीत करी है समिट के दौरान। और सबसे इंटरेस्टिंग बात ये थी कि जब ये जो पूरा जी ट्वेंटी समिट है इसका डिक्लेरेशन सामने आया कि सारे जो जी ट्वेंटी ग्रुप के देश हैं ये एक स्वर में क्या मैसेज भेज रहे हैं दुनिया को, वहां पर रशिया की काफी निंदा हुई।
जो बाइडन सैल्यूट कर रहे हैं
और pM mODI का जो बहुत ही फेमस डायलॉग था व्लादिमीर पुतिन के सामने कि today's era must not be of war, आज का जो युग है ये जंग का जमाना नहीं है, हम उससे आगे बढ़ चुके हैं, ह्यूमैनिटी आगे बढ़ चुकी है। ये जो लाइन है ना, ये डिक्लेरेशन में प्रॉपरली यूज करी गई है। इससे भी आप समझ सकते हैं कि इंडिया का जो स्टैचर है वर्ल्ड में ये कितना बढ़ चुका है आज के समय। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि समिट में हुआ क्या है, शी जिनपिंग और जस्टिन ट्रूडो के बीच में क्या कहासुनी हो गई, बहुत कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्ट्स 2022 के हिसाब से दुनिया की आबादी अब कितनी हो चुकी है। इस पर रिसेंटली बहुत आर्टिकल पब्लिश हुए हैं। यह है यहाँ पे आपकी ऑप्शन 5 बिलियन, 8 बिलियन, 10 बिलियन या फिर 12 बिलियन। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। नाउ इस पूरे जी ट्वेंटी समिट में एक टॉपिक अगर हावी रहा है तो वो है रशिया। व्लादिमीर पुतिन ने मेरे हिसाब से बहुत ही सही कदम उठाया, ये समिट को अटेंड ना करने का डिसीजन लेकर खुद की जगह भेज दिया अपने विदेश मंत्री को। और रशिया के जो विदेश मंत्री हैं सर्गेई लावरोव, इन्होंने यहाँ पर बहुत मतलब सुनने को इनको मिला। और जी ट्वेंटी समिट में जो सारे देश हैं एक्सेप्ट रशिया, सब ने यूक्रेन वॉर की निंदा करी in the strongest terms.
रशिया
Russia के लिए प्रॉब्लम्स और ज़्यादा बड़ी हो गई जब पता लगा कि पोलैंड पर भी कुछ मिसाइल्स गिरे हैं। अब हालांकि ये देखो, अभी भी ना हमको पता नहीं है कि पोलैंड देश पर आज सुबह जो न्यूज़ आई है कि जो मिसाइल गिरे हैं ये किसने गिरे हैं, क्या ये यूक्रेन के मिसफायर्ड मिसाइल थे या फिर रशिया ने गलती से पोलैंड जो एक नेटो देश है इसको गलती से अटैक कर दिया था। इमैनुअल मैक्रों अभी के लिए कह चुके हैं कि अभी के लिए इम्पॉसिबल है ये बता पाना कि ये जो मिसाइल है ये मारे किसने थे, कहाँ से आए थे। जो बाइडन और पोलैंड के प्रेसिडेंट कुछ संकेत दे चुके हैं कि इनके हिसाब से क्या हुआ होगा कि यूक्रेन आज के समय जो एस थ्री हंड्रेड यूज कर रहा है रशियन मेड यूएसएसआर के ज़माने के, जब ये लोग इसको यूज कर रहे थे तो एक मिसाइल मिसफायर होकर पोलैंड को लग गया। पर्सनली मुझसे आप पूछें तो ये जो पूरी स्टोरी है ये बिल्कुल रबिश लगती है। कोई एस थ्री हंड्रेड इतना पीछे जाकर मिसाइल नहीं मारने वाला और एस थ्री हंड्रेड के मिसाइल इतनी दूर जाकर ऐसे नहीं लगेंगे कि पोलैंड में दो लोग मारे जाएं। और जी ट्वेंटी समिट के दौरान एक दृश्य ये भी देखने को मिला जब जस्टिन ट्रूडो और ऋषि सुनाक के साथ जो बाइडन बैठे हुए थे और मीडिया के पर्सनल ने पूछ ही लिया कि जो पोलैंड में मिसाइल गिरे हैं ना उसको लेकर बताइए आखिर हुआ क्या है, दुनिया जानना चाहती है कि रियलिटी क्या है यहाँ पर। तो बाइडन ने कहा कि मैं इस पर कुछ नहीं कहूंगा और फिर जर्नलिस्ट को वहां से भगा दिया गया।
Mr. President, can you tell us what you know so far about the explosion in Poland, sir?
ये पूरा इंसिडेंट बहुत ज़रा अजीब है। जर्मनी ने अभी के लिए ये कहा है कि रशिया पर और ज़्यादा आरोप लगाने से पहले हमको एक प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए कि पोलैंड को आखिर मारा किसने था, किसका मिसाइल जाकर पोलैंड को लग गया और दो लोगों की मौत हो गई। पर्सनली मैं वही कहूँगा जो मैंने आपको सुबह कहा था कि अगर रशिया ने मिसफायर मिसाइल किया भी होगा ना तो पोलैंड सिंस एक नेटो कंट्री है तो आर्टिकल फाइव को एक्टिवेट ना करना पड़े, इसलिए दुनिया ये सारा जो इंसिडेंट है इसको कारपेट के अंदर डाल देगी, ऑलमोस्ट इसको इग्नोर कर दिया जाएगा ताकि एक लार्जर कॉन्फ्लिक्ट खड़ी ना हो जाए दुनिया में। ना रशिया के टॉपिक की अगर हम बियॉन्ड बात करें तो इंडिया और यूके के बीच में बहुत ही इंपॉर्टेंट बातचीत हुई है जी ट्वेंटी समिट में। ऋषि सुनाक ने पीएम मोदी से बात करी ट्रेड डील को लेकर। देखो यूके ने ये बात क्लियर कर दी है कि ट्रेड डील को लेकर ये किसी भी जल्दबाजी में है नहीं। यूके को एक्चुअली मेन डर ये है कि जो इनके साथ हुआ था ऑस्ट्रेलिया की ट्रेड डील में वो इंडिया के साथ ना हो जाए। आज से कुछ साल पहले यूके और ऑस्ट्रेलिया ने एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया। ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट यूके के लिए साबित हुआ बहुत ही बड़ा घाटे का सौदा और यूके को डर ये है कि जो मिस्टेक्स इन्होंने करी थी ऑस्ट्रेलिया के एग्रीमेंट के साथ वो इंडिया के साथ रिपीट ना हो जाए। तो इसलिए अभी जो ट्रेड डील है भारत और यूके की लग रहा है कि हो सकता है कि एक दो साल बाद हो, मगर तब तक यूके ने इंडिया को एक बहुत ही पॉजिटिव संकेत भेजा है एक स्कीम लॉन्च करके, India UK young professional scheme, जिसके अंडर यूके ऑफर करेगा तीन हजार places to eighteen to thirty year olds in India. जो भी डिग्री होल्डर्स हैं भारत में ये अप्लाई कर सकते हैं जॉब्स के लिए यूके में।
ये इसलिए किया गया है ताकि रिसेंटली जो ब्रेवरमैन की कमेंट्स आई थी कि इंडिया से हमको इमिग्रेंट्स नहीं चाहिए वगैरह और इंडिया के लोग यहाँ पे आके दंगे करते हैं, ये सब जो कंट्रोवर्सी थी इससे बियॉन्ड जा सके इंडिया और यूके और एक पॉजिटिव तरीके से ट्रेड डील की बातचीत शुरू कर सके। तो यूके की तरफ से मैं कहूंगा एक बहुत ही अच्छा जेस्चर है। इस डील से यूके का भी कुछ जरा जाता नहीं है और इंडिया में तो ऑफकोर्स कई हजारों लोगों को मौका मिलेगा यूके में जाकर काम करने का। और फिर देखिए ऑब्वियसली पीएम मोदी ऋषि सुनाक दोनों की मीटिंग ये अपने आप में हिस्टोरिक है। पहले इंडियन ओरिजिन के यूके के पीएम इंडिया के पीएम से मिल रहे हैं इंडोनेशिया में और इंडिया के पीएम ने ये बहुत ही यूनिक गिफ्ट दिया ऋषि सुनाक को। यहाँ पे आप देख पाओगे माता रानी की एक हैंडमेड टेक्सटाइल है, ये गुजरात में बनी हुई है और पीएम मोदी ने ये गिफ्ट किया है ऋषि सुनाक को। फिर अगर हम बात करें इंडिया और यूएसए की, देखो इंडिया यूएस ने ट्रेड इंक्रीज करने के बारे में बातचीत करी है, इंडिया यूएस भी ट्रेड डील के बारे में बात कर रहे हैं, मगर लगता है कि एक बार को इंडिया यूके की ट्रेड डील पहले हो जाएगी, इंडिया यूएसए की ट्रेड डील बहुत बाद में होगी, क्योंकि इंडिया यूएसए का जो ट्रेड है ना जिस स्पीड से बढ़ रहा है आराम से ये 400 से लेकर 500 बिलियन डॉलर्स के आसपास चला जाएगा। तो दोनों कंट्रीज का स्टेक पे बहुत कुछ है, तो इसलिए बहुत ही लंबे समय तक बातचीत होगी, तब जाकर इंडिया और यूएस एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर पाएंगे। उसके अलावा देखो ट्यूसडे को ना इंडिया और यूएसए ने फाइनली एक मेगा मिलिट्री एक्सरसाइज स्टार्ट कर दी है उत्तराखंड में। इसके बारे में मैं वीडियो बना चुका हूं कि किस तरीके से चाइना की बॉर्डर से सिर्फ 100 किलोमीटर दूर इंडिया और यूएस के सोल्जर्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट युद्ध अभ्यास करेंगे माउंटेन वॉरफेयर को स्टडी करने के लिए। मगर यहाँ पे मुझको ऐड करना पड़ेगा कि इंडिया और यूएस के बीच में सब कुछ 100% परफेक्ट नहीं है। एक बहुत ही बड़ा इशू दोनों देशों के बीच में खड़ा होने वाला है, इंडिया की ऑयल परचेस ऑफ रशिया। हालांकि यूएसए ने ऑफिशियली कहा है कि इनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, इंडिया जितना ऑयल परचेज करना चाहे रशिया से परचेज कर सकता है। मगर अब यूएसए ने यह संकेत देने स्टार्ट कर दिए हैं कि भविष्य में अगर इंडिया को ऑयल परचेज करना है फ्रॉम रशिया तो वेस्टर्न कंट्रीज का इंश्योरेंस, फाइनेंस और मैरीटाइम सर्विस यूज नहीं कर सकते। मतलब कि यह है कि जो आप कार्गो इस्तेमाल करते हो ना शिप को रशिया से इंडिया में लाने के लिए, इसके लिए वेस्टर्न कंट्रीज की जो कंपनी है ये इस्तेमाल नहीं होगी। तो ये मैं आपको बता दूं एक बहुत ही बड़ा इशू बन सकता है इंडिया और यूएसए के बीच में आने वाले कुछ महीनों में। फिर आते हैं हम शी जिनपिंग पर। देखिए शी जिनपिंग के लिए ये जो पूरा समिट था एक बहुत ही बड़ा डिजास्टर साबित हुआ। हर जगह मैंने देखा कि शी जिनपिंग को कॉन्फ्लिक्ट ही मिली है। अब एक बहुत ही अजीब सा किस्सा ये हो गया कि शी जिनपिंग और कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ये आपस में बातचीत कर रहे थे एक इशू को लेकर। अब जस्टिन ट्रूडो ने क्या किया कि जो बातचीत हो रही थी ना उसके डिटेल्स लीक कर दिए मीडिया को। शी जिनपिंग को यह बात पसंद नहीं आई। फिर शी जिनपिंग ने क्या किया, पर्सनली ये गए जस्टिन ट्रूडो के सामने और इनको अच्छे से सुनाया कि देखो ट्रेडिशन ट्रेडिशन होती है, तुमने गलत काम किया इंफॉर्मेशन लीक करके हमारी डिस्कशन का टू द मीडिया. यहाँ पे आप देख पाओगे ये वीडियो है।
ना कनाडा अपने आप में मैं कहूँगा बहुत ही अच्छा देश है, वहाँ का हेल्थ केयर, उसके अलावा एनवायरनमेंट वगैरह काफ़ी अच्छा है, मगर जो सरकार है कनाडा में, by God I mean Justin Trudeau से बड़ा डिजास्टरस मैंने वर्ल्ड लीडर शायद ही देखा होगा। चाहे इनकी इनफेमस इंडिया विजिट हो या फिर शी जिनपिंग से बातचीत हो या खालिस्तान का इशू हो, ये लगातार बहुत से कंट्रीज के साथ कनाडा के जो रिलेशंस हैं ये खराब करते आए हैं ओवर द इयर्स। मगर शी जिनपिंग के लिए एक मैं कहूँगा पॉजिटिव साइड ये देखने को मिली कि पीएम मोदी से मिले शी जिनपिंग और दोनों ने हाथ मिलाया। हालांकि कोई ऑफिशियल बायलैटरल बातचीत नहीं हुई, जयशंकर साहब यहाँ पर मौजूद थे। और ये मैं कहूँगा देखिए कहीं ना कहीं एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर का काम करता है। इवेंचुअली दोनों इंडिया और चाइना चाहेंगे कि हम लोग अपने रिलेशंस को धीरे धीरे रिपेयर करें। ऑफ कोर्स जब तक बॉर्डर का इशू बना हुआ है रिलेशंस कंप्लीटली रिपेयर नहीं होंगे, मगर डिप्लोमेसी यही कहती है कि दिल मिले ना मिले हाथ मिलाते रहिए, बात करना काफी इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग बात यह भी है कि ऋषि सुनाक चाहते थे कि इनकी भी एक मीटिंग हो शी जिनपिंग के साथ, मगर जैसे ही पोलैंड पे मिसाइल वाला इशू सामने आया शी जिनपिंग ने ऋषि सुनाक के साथ मीटिंग कर दी कैंसिल। यूके में ऑफकोर्स लोग इस बात को लेकर काफी डिसरिस्पेक्टेड फील कर रहे हैं। यूके के लोगों को लग रहा है कि शी जिनपिंग ने इनके पीएम की इज्जत नहीं करी, तो डेफिनेटली ये जो इंसिडेंट है ये यूके और चाइना के रिलेशंस को नेगेटिवली इंपैक्ट करेगा।
सही बोला
नाउ फाइनली वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ कि वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्ट 2022 के हिसाब से दुनिया की आबादी अब कितनी हो चुकी है। तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन, ऑप्शन बी 8 बिलियन सही आंसर है। लोग लिटरली ऑनलाइन मीम्स पोस्ट कर रहे हैं कि हमको थैनोस की आवश्यकता है, और यहाँ पे आप देख पाओगे द इकोनॉमिक टाइम्स का आर्टिकल है, वर्ल्ड पॉपुलेशन रीचेस 8 बिलियन, जो 8 बिलियन चाइल्ड है ये बताया जा रहा है कि फिलीपींस में पैदा हुआ है, फिलीपींस की कैपिटल मनीला में। ऑफ कोर्स ऐसा नहीं है कि हमने ट्रैक कर लिया कि 8 बिलियन बेबी कौन सा है, ये आप कह लीजिए एक टाइप की प्रथा है कि एक बच्चे को, अ, डिसाइड कर लिया जाता है कि ये जो बच्चा जब पैदा होगा इसको हम मानेंगे 8 बिलियन बेबी।
जी दोस्तों, आपने देखा कि कितनी ज़बरदस्त ये वीडियो और pM modi को जो है जी ट्वेंटी की जो है प्रेसिडेंसी मिल गई है इंडिया को। और आप देखें कि इंडोनेशिया के जो वज़ीर आज़म थे उन्होंने जब हैमर हाथ में पकड़ाई तो pM modi कितने खुश दिखाई दिए और बहुत ज़्यादा चेहरे पे जो है रौनक और बहुत ज़्यादा खुशी के अलामात थे। आप ये देखें कि इस जी ट्वेंटी मीटिंग में काफ़ी सारी पॉजिटिव जो है ना वो साइन नज़र आ रहे हैं कि जिसमें कि उनकी मीटिंग हुई ऋषि सुनाक से, ब्रिटेन के वज़ीर आज़म से, तो उन उस मीटिंग में काफ़ी सारी चीज़ों को जो है उन्होंने जो है डिस्कस किया। और फिर आ, मैं समझता हूँ कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी बताया था कि ब्रिटेन के साथ जो है उनका जो है एक स्कीम तय हुई है कि भाई अट्ठारह से तीस साल के जो लो, लोग हैं उनको जो है उन्होंने जो है वीज़ा अनाउंस किया है।
ऐसे लोग जो डिग्री होल्डर हैं वो अपना जाके वहाँ पर जो है ना वर्क कर सकते हैं। और फिर सबसे बड़ी बात यह कि इस वीडियो में जो कि टाइटल भी है वीडियो का कि जो बाइडन ने जो है वज़ीर आज़म पीएम modi साहब को जो है ना वो सलूट किया है और ये बहुत बड़ी बात है कि इतनी बड़ी मीटिंग और उसमें जो है सलूट उन्होंने किया। इसमें जो है बड़ी ये वीडियो जो है ना बहुत ज़्यादा वायरल भी हुई और का, काफ़ी सारी मीटिंग्स जो है मुख्तलिफ़ कंट्री के लोगों से जो है pM modi की हुई, उसमें का जो बेनिफिट वाली बातें थी वो अभी मज़ीद जो है नज़र आएंगी। इस मीटिंग में जो सबसे अहम बात थी वो ये थी कि एक तो ये कि जी ट्वेंटी में जो है प्रेसिडेंसी जो है उनको india को मिल गई और जो बाइडन के साथ भी मुलाकात हो गई और ऋषि सुनाक के साथ जो अहम उम्र पे जो बातचीत हुई है और फिर उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि बहुत मजबूत दोस्ती कि यानी कि ब्रिटेन के साथ जो है india की पहले भी दोस्ती रही है और अब जो वज़ीर आज़म ब्रिटेन के हैं ऋषि सुनाक, तो उनके मौजूदगी में जो अब जो मजबूती आएगी वो मज़ीद जो है चंद सालों में आपको देखने में नज़र आएगी, क्योंकि हो सकता है कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो है इनके साथ भी जो है हो जाए और क्योंकि पूरी दुनिया के साथ जो है india ने जो है free trade trade free trade agreement जो है साइन किया एफ टी ए, और इसमें आ, कुछ चीज़ें जो सामने आ रही हैं वो ये कि ब्रिटेन के वज़ीर आज़म ने जो है अभी इस इन चीज़ों को जो थोड़ा सा डिले किया है कि एफ टी ए साइन उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के साथ भी किया था तो वो जो है थोड़ा सा जो है डिस्टर्ब हो गया था। उस हवाले से जो खामियाँ हैं उनको जो है पूरा मद्देनज़र रखने के बाद जो है फिर इन चीज़ों को जो है ना वो डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों आपने देखा कि कितनी खुशगवार ये मीटिंग्स नज़र आई और pM modi के जो तासुरात थे वो बड़े खुश आइंद थे। अच्छा दोस्तों, जी ट्वेंटी की मीटिंग में एक बहुत ख़ास ख़ास मुलाकातें हुई जिनमें सर फहरिस्त मुलाकात जो होनी थी वो हो नहीं सकी। शी जिनपिंग की मुलाकात ऋषि सुनाक से होना होनी थी लेकिन वो हो नहीं सकी, लेकिन जो मुलाकात हुई वो modi जी के साथ हो गई और दोनों रहनुमाओं ने जो है हाथ मिलाए और चल दिए आगे। इसी मीटिंग में जो है एक और अहम उमूर पे बातचीत हुई जिसमें कि you USA के साथ जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पे बात हुई, तो उसके साथ ही यूके के साथ भी इनका फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पे बातचीत हुई india की। लेकिन ऐसा लगता है कि जैसे कि यूएसए का जो है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट थोड़ा सा डिले स्टार्ट होगा और लेकिन यूके का जो है जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। उसकी एक मेन वजह ये भी है कि यूएसए के 400 बिलियन डॉलर की जो है ना वो ट्रेड हो चुकी है और उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन यूके के साथ शायद जल्दी हो जाए। और आपने देखा ही है कि उसमें उन्होंने कहा कि पक्की दोस्ती, ऋषि सुनाक ने अपने जो ट्विटर में लिखा है कि india के साथ पक्की दोस्ती, तो बहुत ज़्यादा करीब ब्रिटेन के वज़ीर आज़म और modi जी की बहुत करीब करीब मुलाकातें हो रही हैं। और लाज़मी बात है कि इतनी करीबी रिश्ता और फिर दोस्ती का मजबूत होना तो ज़रूरी है। तो दोस्तों देखते हैं कि आने वाले चंद दिनों में क्या क्या चीज़ें चेंज नज़र आता है ब्रिटेन के साथ और कौन कौन सी चीज़ों पर जो है अहम उमूर पे और अहम जो है ना एग्रीमेंट साइन होते हैं, वो तो हाल ही आने वाले दिनों में ही पता लगेगा। और फिर देखेंगे कि क्या क्या चीज़ें जो है क्या क्या दुनिया में जो है और मज़ीद चेंज हो रहा है। तो दोस्तों इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें। चलते चलते मेरे वही अल्फाज, अपने और अपने आसपास वाले लोगों का ख्याल रखें, ख़ासतौर पर पड़ोसियों का, दोस्तों का, रिश्तेदारों का, और अपने बहन भाइयों का ख्याल रखें, माँ बाप की खिदमत करें। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियो आप तक पहुँचती जाएँ। अल्लाह हाफ़िज़।